सो गाइज, आप में से बहुत सारे जॉब सीकर्स, आप में से बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जिनके माइंड में एक कॉमन क्वेश्चन आता है कि आप अपने interview को कैसे क्रैक करेंगे। और ये क्वेश्चन आप लोगों ने बहुत बार मुझे comment में भी रेज़ किया है, comment में भी आपने बोला है, इस चैनल पर भी, और जो हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है राइजिंग पार्टनर, वहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे क्वेरीज आते हैं मेरे पास में जहाँ पर आप लोग ये पूछते हैं कि आपको interview कैसे क्रैक करना है। So hey everyone, this is Sheetal and I welcome you all on my channel sheetal rudraksh. So वैसे तो अभी तक यहाँ पर मैं आपके साथ में सिर्फ और सिर्फ IT openings, IT career profile share करी थी, बट एक नई सीरीज़ हम यहाँ पर शुरू करने जा रहे हैं जहाँ पर interview आपको कैसे क्रैक करना है, आपको किसी जॉब पे कैसे लैंड करना है, करियर में आपको कैसे ग्रो करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। सो एक सीरीज़ ये रहने वाली है जिसमें कुछ एपिसोड्स मैं आपके लिए शूट करने वाली हूँ। सो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 7 टिप्स बताने वाली हूँ, 7 वेज बताने वाली हूँ जो डेफिनेटली आपको interview Crack करने में हेल्प करते हैं और ये स्किल्स आपके अंदर होने ही चाहिए अगर आप जॉब सर्च कर रहे हैं, आप IT में जॉब सर्च कर रहे हैं, नॉन IT में जॉब सर्च कर रहे हैं, आप इंटर्नशिप सर्च कर रहे हैं, डेफिनेटली आपके पास में स्किल्स होनी चाहिए। सो, हो सकता है ये वीडियो थोड़ी सी लेंदी हो जाए, लेकिन आप अपना नोटपैड लेके बैठिए और जो भी मैं आपको पॉइंट्स बता रही हूँ उसको आप नोट डाउन कीजिए और जब आप नेक्स्ट interview में जाएंगे तो इसको इम्प्लीमेंट ज़रूर कीजिए। सो, अब हम बात कर लेते हैं हमारे 7 वेज के बारे में। सो, फर्स्ट जो टिप है आपके लिए वो ये है कि आपको रिसर्च करना है। अब आपको रिसर्च कहाँ पर करना है, कैसे करना है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो बहुत ज़्यादा टाइम आपको यहाँ पे स्पेंड नहीं करना है, आपको रिसर्च करना है कंपनी के बारे में। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप अमेज़ॉन के interview के लिए जा रहे हैं तो आपको अमेज़ॉन के बारे में रिसर्च करना है कि अमेज़ॉन जो है वो बेसिकली कितनी पुरानी कंपनी है, अमेज़ॉन में एक्चुअली नेचर ऑफ वर्क क्या है, अमेज़ॉन में कितने एम्प्लॉयज़ हैं, अमेज़ॉन के जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो कौन है। ये बेसिक रिसर्च आपको करनी है और इसके लिए जस्ट आपको गूगल पे जाकर आप इसको सर्च कर सकते हैं, गूगल पर आपको डिटेल मिल जाती है। सो, एक तो आपको कंपनी के बारे में रिसर्च करना है, दूसरी चीज़ अगर आपको ये पता चल जाता है कि आपका interview कौन लेने वाला है, आपका interview किसके साथ स्केड्यूल होने वाला है, तो आप जो रिक्रूटर है या फिर जो ऑपरेशंस मैनेजर है उनके बारे में रिसर्च कर सकते हैं। और उनके बारे में आप रिसर्च कैसे कर सकते हैं, उनके बारे में आप रिसर्च कर सकते हैं लिंक्डइन पर। आप उनकी लिंक्डइन प्रोफाइल जो है उसको चेक कर सकते हैं, वहाँ पर कंप्लीट डिटेल्स आपको जो एचआर है उनके बारे में मिल जाती है, जो मैनेजर है उनके बारे में भी मिल जाती है, तो थोड़ा सा आप उनके साथ में फेमिलियर हो पाते हैं। सो, ये मैंडेटरी रिसर्च है जो कि आपको किसी भी interview में जाने से पहले करनी चाहिए, because बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके पास में आ सकते हैं जिसको आप ईजिली आंसर कर सकते हैं अगर आपने रिसर्च किया है। फॉर एग्जांपल, अगर आपसे पूछा जाता है why do you want to join our company, so आपको कंपनी के जो पॉजिटिव पॉइंट्स है वो पता है, आपको कंपनी के कॉम्पिटिटर्स के बारे में पता है, तो आप उसके अकॉर्डिंगली वहाँ पर आंसर कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन का कि आप हमारी कंपनी को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, डिटेल्ड वीडियो मैं आपके साथ में डेफिनेटली शेयर करूंगी सो that आप लोगों को हेल्प मिल जाए। सेकेंड टिप मेरी तरफ से आपके लिए रहेगी कि आपको जो जॉब डिस्क्रिप्शन है उसको एनालिसिस करना है। जो जॉब डिस्क्रिप्शन है उसको आपको कंप्लीटली बहुत अच्छे से गो थ्रू करना है, because आप अभी जॉब सर्च कर रहे हो, आपको डेस्परेटली जॉब चाहिए तो आपको किसी भी एबीसी जॉब के लिए अप्लाई नहीं करना है। आपको जॉब डिस्क्रिप्शन को गो थ्रू करना है, आपको ये देखना है कि आप कितने रेलिवेंट है उस प्रोफाइल के लिए, तभी आप उसके लिए अप्लाई कीजिए। अगर आप रेलिवेंट नहीं है उस प्रोफाइल के लिए, आप अप्लाई कर देते हो तो आपको वहाँ से कोई रिजल्ट नहीं मिलता है और आप डीमोटिवेट हो जाते हो। सो जॉब डिस्क्रिप्शन को अच्छे से गो थ्रू करना है। एंड थर्ड टिप आपके लिए ये रहेगी कि आपको अपना रेज्यूमे जो है ना वो जॉब डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंगली जो है मेंटेन करना है, जॉब डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंगली अपडेट करना है। अब फॉर एग्जांपल आपके जो जॉब डिस्क्रिप्शन है उसमें लिखा हुआ है कि जिस प्रोफाइल के लिए हायरिंग हो रही है वहाँ पर they are looking for excellent communication skills. So आपकी जो की स्किल्स है, आपके रेज्यूमे में जो की स्किल्स है उसमें आप मेंशन कर सकते हैं गुड कम्युनिकेशन स्किल्स। तो वहाँ पर क्या होगा, ये मैच होगा आपका जॉब डिस्क्रिप्शन। फॉर एग्जाम्पल आपके जो जॉब डिस्क्रिप्शन है उसमें लिखा है need people who are customer oriented. So इससे रिलेटेड मॉडिफिकेशन जो है वो आप अपने रेज्यूमे में कर सकते हैं। और रेज्यूमे में आपको अपना ऑब्जेक्टिव हमेशा मेंशन करना चाहिए और ट्राई करना है आपको कि कवर लेटर जो है वो रेज्यूमे का प्रिपेयर करें। रेज्यूमे को लेकर भी कंप्लीट वीडियो मैं डेफिनेटली फ्यूचर में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। बात कर लेते हैं गाइस हमारी फोर्थ टिप के बारे में। जो फोर्थ टिप मैं आपको यहाँ पर देने वाली हूँ वो होने वाली है आपकी ड्रेसिंग और ग्रूमिंग से रिलेटेड। सो, जब आप interview के लिए जा रहे हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप प्रोफेशनली ड्रेसअप हो, आप प्रोफेशनली ग्रूम्ड हो। नो मैटर आप कौन सी कंपनी में जा रहे हैं, कौन सी पोजीशन के लिए जा रहे हैं, मे बी आप एक ऐसी पोजीशन के लिए जा रहे हैं जो एक स्टार्टिंग पोजीशन है, तो आपको ऐसा लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा ग्रूमिंग की ज़रूरत नहीं है, आप कोई मैनेजर लेवल के लिए नहीं जा रहे, तो आपको फॉर्मल्स की भी ज़रूरत नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है गाइज, आप जिस भी प्रोफाइल के लिए जाएंगे आपको प्रोफेशनली ड्रेसअप होना है, आपको फॉर्मली ड्रेसअप होना है। आप शर्ट और ट्राउज़र पहन सकते हैं अगर आप एक male candidate, and you need to make sure कि आप प्रॉपरली शेव करके जाएंगे, उससे आपका लुक अच्छा होगा, उससे आप एक अच्छा इंप्रेशन जो है वो इंटरव्यूअर पे डालेंगे अगर आप हाइजीनिक होंगे, अगर आप ग्रूम्ड होंगे। और जो फीमेल कैंडिडेट्स शर्ट और ट्राउज़र पहन सकते हैं या फिर आप बिजनेस सूट पहन सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स। और फीमेल कैंडिडेट्स जो हैं वो इंडियन फॉर्मल्स भी पहन सकते हैं। आप formal kurti with legging and dupatta पहन सकते हैं, आप साड़ी पहन सकते हैं interview में जाने के लिए, फॉर्मल साड़ी पहन सकते हैं। सो, आपको अपने ड्रेसिंग सेंस पर और अपने ग्रूमिंग पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है आप जब भी interview के लिए जा रहे हैं। And the fifth and very important tip is कि जब आप interview के लिए जा रहे हैं you need to make sure कि जो आपका interview का टाइमिंग है उससे पहले आप पहुँचे, एटलीस्ट 15-20 मिनट्स आप पहले पहुँचे। सो फॉर एग्जांपल अगर आपका interview स्केड्यूल है 11 ओ क्लॉक, सो एटलीस्ट आप वहाँ पर 10:40 या 10:45 पर पहुँच जाए, because ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है। और इसके थ्रू जो रिक्रूटर्स होते हैं, जो एचआर होते हैं, वो ये जज करते हैं आपकी पर्सनैलिटी को, वो ये जज करते हैं कि आप कितना सीरियस है, आप किसी भी काम को कितना सीरियसली ले सकते हैं, आप कितना पंचुअल हैं। सो जैसे कि आप जानते हैं कि हर कंपनी एक ऐसे कैंडिडेट को हायर करना चाहती है जो कि डेडिकेटली काम करे, जो कि पंचुअल हो, जो कि कंपनी की रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर सके। सो, अगर आप टाइम से पहले पहुंच जाते हैं तो ये आपके लिए एक पॉजिटिव साइन होता है, ये रिक्रूटर को आपकी पॉजिटिव साइड दिखाता है। और अगर आप लेट पहुंचते हैं तो ये कम्प्लीटली ऑपोजिट वर्क करता है और आपका फर्स्ट इंप्रेशन ही बैड इंप्रेशन हो जाता है। Because अगर किसी ने आपको स्केड्यूल किया है, किसी ने आपको एक टाइम पर बुलाया है, तो वहाँ पर आपको टाइमली पहुँचना ज़रूरी है। तो एटलीस्ट 15 टू 20 मिनट्स पहले आप पहुँचे, वहाँ पे सेटल डाउन हो जाइए, पानी पीजिए, अब रिलैक्स कीजिए, सो that हरी में आप interview ना दें, आप बहुत रिलैक्सेशन के साथ में interview दें। सिक्स्थ जो टिप होने वाली है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज। सो, जब आप interview के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यूअर के सामने बैठे हैं, तो आपको कॉन्फिडेंट रहना है, आपको आई कांटेक्ट करना है। सो, uh, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो ये बोलते हैं कि हम कॉन्फिडेंट नहीं रह पाते हैं interview में, हमारा कॉन्फिडेंस अंदर से नहीं आता है, जब कोई हमसे क्वेश्चन पूछता है तो हम डर जाते हैं और हमें आंसर पता होता है तभी भी हम फंबल करते हैं और हम आंसर प्रॉपरली नहीं दे पाते हैं। सो गाइज, कॉन्फिडेंस आपको कैसे बढ़ाना है उसके लिए ऑफकोर्स मैं डिटेल में आपसे बात करूंगी, तो इस सीरीज़ में वो वीडियो भी मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। सो मेक श्योर कि आप चैनल को subscribe करके रखें और आपके जो फ्रेंड सर्कल है उनके साथ में वीडियोस जो है वो शेयर कीजिए, सो that उन लोगों को interview देने में हेल्प मिल पाए। सो, आपको कॉन्फिडेंट रहना है, एज I said आपको आई कांटेक्ट बनाना है। जब आप आई कांटेक्ट बना के बात करते हैं तो कॉन्फिडेंस आपका अपने आप आ जाता है। दूसरी चीज़, आपको अपने हैंड मूवमेंट बहुत ज़्यादा नहीं करने हैं, आपको स्ट्रेट बैठना है, आपके हाथ में कोई अदर चीज़ नहीं होनी चाहिए, लाइक पेन वगैरह नहीं होना चाहिए जिससे आप प्ले कर रहे हो, तो वो ये दिखाता है कि आप कॉन्फिडेंट नहीं हो, आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है। एंड सबसे बड़ी बात यह है गाइस कि जब आप interview के लिए जा रहे हैं ना, तो एक चीज़ अपने माइंड में ये सोच लो कि आपने पूरी रिसर्च कर ली है कंपनी के बारे में, जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में, आप प्रोफेशनली ड्रेसअप हो और आप ही वो कैंडिडेट हो जो कि इस प्रोफाइल के लिए सिलेक्ट होने वाले हो। सो, ये कॉन्फिडेंस जब आपके अंदर आ जाएगा, जब आपको ये लगेगा कि आप एक रेलिवेंट कैंडिडेट हो इस प्रोफाइल के लिए, तो डेफिनेटली आप बहुत ईजिली interview Crack कर पाओगे। Last but not the least and very important tip guys, जो कॉमन क्वेश्चंस होते हैं interview में, जो कॉमन क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं हर interview में, उसको आपको प्रैक्टिस करना है। फॉर एग्जाम्पल, एक कॉमन क्वेश्चन होता है tell me something about yourself. So उसको आपको प्रैक्टिस करना है कि आपको विद इन अ मिनट आपको आपके बारे में बताना है। Because कई बार होता है कि जब आपसे पूछा जाता है tell me something about yourself, तो बहुत लंबा आप आंसर दे देते हैं वहाँ पे और आप रिजेक्ट हो जाते हैं। सो विद इन अ मिनट आपको जो आंसर है अपना उसको क्लोज करना है और उससे कम टाइम में हो सकता है उससे कम टाइम में आपको क्लोज करना है। इसी तरीके से और भी क्वेश्चंस होते हैं like why do you want to join our company, what do you know about profile and why do you want to leave your previous company, why should I hire you. So ये questions होते हैं जो आपके मोस्टली इंटरव्यूज़ में आते हैं। तो इन क्वेश्चन का आंसर ना आपको पहले से प्रिपेयर करके रखना है, सो that आप जब interview में जाए तो कॉन्फिडेंटली जाए और आपको पता हो कि आपको कौन से क्वेश्चन का कौन सा आंसर करना है। अब ये बहुत सारे क्वेश्चंस है, हो सकता है आप में से बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हो जो इन क्वेश्चन का प्रॉपरली आंसर नहीं कर पाते हो because आपको नहीं पता है क्या आंसर करना है। सो, इसके लिए भी डेडिकेटेड वीडियो मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। सो गाइज, ये जो 7 टिप्स मैंने आपको दिए, अगर आप इसको प्रैक्टिस करते हैं, अगर आप interview में जाते वक्त इन चीज़ों को ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली ये एक अच्छा इम्पैक्ट आपके इंटरव्यूअर पे डालेगा। सो I hope ये सारे पॉइंट्स आपने नोट कर लिए, और अगर नोट नहीं किए अभी तक आपने तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके रखिएगा सो that ये आपकी हिस्ट्री में आ जाएगा। और जब भी आप interview में जाने से पहले इस वीडियो को देखना चाहेंगे आप वीडियो को देख सकते हैं। और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe ज़रूर कर लेना। एंड गाइज अगर आपके कोई भी अदर क्वेश्चंस है, कोई भी अदर क्वेरीज है, आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पर मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊँ related to interview, related to career, तो वो मुझे आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगी कि आपका वो पर्टिकुलर टॉपिक उठाकर उस पर मैं आपसे बात करूं। एंड गाइज मैं आपसे फिर मिलूंगी एक और नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then take care and keep supporting me.